कभी होटल में मारते थे पोछा, 1 लाख से शुरू किया कारोबार, आज 2000 करोड़ की कंपनी के मालिक। नमस्कार, मैं Rashmi Pandey और आप देख रहे हैं HapurHulchul. खास खबरों को सबसे पहले जानने के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए आपका अपना चैनल HapurHulchul. दुनिया में हर सफल आदमी कई बार असफल हुआ। आज के दौलतमंद बिजनेसमैन ने किसी जमाने में बेहद गरीबी देखी। इस तरह के कई किस्से कामयाब उद्योगपति और शख्सियतों को लेकर के सुनने को मिलते हैं। इन्हीं लोगों में से एक हैं केपी ग्रुप के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक डॉक्टर फारूक गुलाम पटेल, जिनकी सक्सेस स्टोरी लाखों युवा उद्यमियों को प्रेरित करने वाली है। गुजरात के रहने वाले फारूक गुलाम पटेल का शुरुआती जीवन गरीबी में गुजरा। उनके पिता बस कंडक्टर थे। वे इस वजह से परिवार का पालन पोषण सही से नहीं हो पाता था। कुछ बड़ा करने की चाहत में फारूक गुलाम पटेल ने मुंबई की ओर रुख किया और यहीं से शुरू हुआ उनकी कामयाबी का सफर। कुछ बड़ा करने की हसरत लिए डॉक्टर फारूक गुलाम पटेल गुजरात से मुंबई पहुंचे। शुरुआत में उन्होंने कई छोटे मोटे काम किए। छोटी सी सैलरी में ऑप्टिशियन के रूप में काम किया और फिर इंपोर्ट एक्सपोर्ट ट्रेड की पढ़ाई शुरू कर दी। इसके आगे की स्टडी के लिए वह 1990 में मैनमेड टेक्सटाइल रिसर्च एसोसिएशन में चले गए। 1991 में डॉक्टर फारूक गुलाम पटेल इंग्लैंड पहुंचे। हालांकि विदेश में भी उन्हें शुरुआती संघर्ष का सामना करना पड़ा और एक कैफे में काम करने लगे। वो देश से दो साल दूर रहने के बाद वे उन्नीस सौ तिरानवे में सूरत लौट आए। देश पहुंचकर जल्द ही उन्होंने कार्टिंग कंपनी शुरू की, लेकिन उन्नीस सौ चौरानवे में उन्होंने 1 लाख रुपए की पूंजी के साथ केपी ग्रुप की स्थापना की। डॉक्टर पटेल की राह में उस समय एक निर्णायक मोड़ आया जब उन्होंने केपी बिल्डकॉन प्राइवेट लिमिटेड की शुरुआत की। इस कंपनी ने 2001 में दूरसंचार क्षेत्र में काम करना शुरू किया। संचार के महत्व और कम्युनिकेशन टावर्स की बढ़ती आवश्यकता को समझने के बाद उन्होंने 16 भारतीय राज्यों में अपनी कंपनी को रणनीतिक रूप से विकसित करने का निर्णय लिया। इस बिजनेस में सफल होने के बाद उन्होंने रिन्यूएबल एनर्जी बाजार में प्रवेश किया। उन्होंने 2008 में केपीआई ग्रीन एनर्जी की स्थापना करके सौर ऊर्जा उद्योग में एंट्री ली। फिर 2010 में उन्होंने पवन ऊर्जा परियोजनाओं पर जोर देते हुए केपी एनर्जी की स्थापना की, जिससे उनके पोर्टफोलियो का काफी विस्तार हुआ। आज डॉक्टर फारूक गुलाम पटेल की कंपनी के पास 1500 एकड़ से अधिक भूमि, गुजरात का सबसे बड़ा निजी और पार्क और 2 गीगावाट से अधिक हरित ऊर्जा का पोर्टफोलियो है। केपी समूह का पूरे भारत में 2000 करोड़ रुपए से अधिक का कॉमर्शियल एम्पायर है।